प्रादेशिक समाचार प्रदेश के नागरिकों को नगर और ग्राम निवेश विभा की विभिन सेवाएं देने के लिए पोर्टल शुरू और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई संभागों में बारश होने की संभावना अब समाचार विस्तार से मुक्यमंत्री शिवरासें चौहान ने आज देवास में प्रदानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत हितिकराहियों को मुआफ़ा राशी के प्रमान पत्र वित्रत के शहर के पुलिस परेड ग्राउंड में आयोजद किसान संभेलन में किसानों को खरीब 2017 की दावाराशी के प्रमान पत्रों का वित्रन किया गया मुख्यमंत्री ने जिले के 1,6,000 किसानों को 552 करोड रुपे की दावाराशी के भुक्तान प्रमान पत्रों के वित्रन कारे का शुभारंब किया इस मौके पर श्री चौहान ने कहा कि ये सरकार गरीबों और किसानों की सरकार है उन्होंने कहा कि सभी वर्गों की कल्यान के लिए राज्य सरकार ने कई कल्यानकारी योजनाएं शुरू की हैं। कारिक्रम में क्रिशी विशे शग्यों द्वारा किसानों को तक्नीकी सलाह देने के साथ ही सरकार की योजना और कारिक्रमों की जानकारी भी दी गई। इस दौरान प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतरगत 2000 से अधिक हैतकराहियों को 25 करोड से अधिक के स्वीकृती पत्रों का वितरण भी किया गया। निर्वाचन आयोक के तीन वरिष्ट अधिकारी कल भोपाल में प्रदेश में होने वाले आगामी वधानसभा चुनाव की प्रारंभिक तैयारियों की समीक्षा करेंगे। प्रदेश में इस साल के अंथ में होने वाले वधानसभा चुनाव में पहली बार वीवी पैट का इस्तमाल होगा। सभी जिलों में जागरुकता वैन पहुँचेगी। भारत निर्वाचन आयोक के मुख्य चनाव आयोक चंद्रभूशन कुमार और संदीब सकसेना तथा संचालक आईटी वी अन शुकला मतदाता जागरुकता वैन को कल हरी जंडी दिखाकर रवाना करेंगे। इस मौकी पर मुख्य निर्वाचन पधादीकारी सलीना सेहें भी उपस्थत रहेंगी। ये वैन करीब एक महीने तक विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के सभी शहरों में, कजबों और गाउं में पहुँचकर ईवी अम और वीवी पैट मशीन के उप्योग और प्रक्रिया की जानकारी देगी। वैन द्वारा मतदाता केंदरुस्थल तक पहुँचकर मतदाताओं को ईवी अम और वीवी पैट की कारेप्रणाली से अवगत कराया जाएगा। वैन में लगी LCD से दोनों मशीनों के बारे में जानकारी देने के साथ ही ईवी अम और वीवी पैट का प्रदर्शन भी किया जाएगा ताकि मतदाताओं वोट डालने की प्रक्रिया समझ सके। केंद्र सरका ने नई शिक्षा नीती का मसौदा तयार करने के लिए गठित के कस्तूरी रंगद समिती का कारेकाल इस साल 31 अगस्त तक बढ़ा दिया है। के भाई और पूर्व विधायक स्वामी प्रसाद लोधी का आज सुभा नई दल्ली के एमस में निधन हो गया। उनका इंतम संसकार कल टीकमगड में किया जाएगा। मुखेमंतरी शिवरा सेहन चौहा ने श्वी लोधी के निधन पर गहरा दुख व्यक्त करते हुए अपने शोक संदेश में कहा है कि उन्होंने बुंदेल खट शेत्र के विकास के लिए समक्र चिंतन करते हुए राजनेतिक और सामाजिक चेपना जाकरत की है। मद्यप्रदेश भवन एवं अन्य समनिर्मान कर्मकार कल्यान मंदल के अंतरगत संचालत श्रमुदय आवासिय विद्याले प्रवेश परीक्षा 2018 का परीक्षा परिणाम घोशत कर दिया गया है। प्रदेश के लोगों को नगर और ग्राम निवेश विभा की विभन सेवाएं ऑनलाइन देने के लिए पोर्टल श्रू किया गया है। इस सिनाग्रेक अपनी भूमी के सर्वे नंबर के भूमी उपयोग भी आसानी से जान सकेंगे। इसके अलावा भूमी उपयोग प्रमाण पत्र, लेयाउट अनुमती के लिए उनलाइन आवेदन और साइबर ट्रेशरी के माधियम से उनलाइन भुक्तान कर नर्थारत समय सीमा में ये सेवाएं प्राप्त कर सकेंगे। ये पोर्टल प्रदेश के सभी शहरों के लिए काम करेगा। पहले चरण में राज्य के आठ शहर दमोह, बैतूल, शुजालपूर, सेंध्वा, महियर, गोहद, शेहडोल और गंज बासौदा की विकास योजनाव को G.I.S. नक्षे पर कल से शुरू किया गया है। इसके लावा, पंधरा अन्य शहरों के नागरेक अगले एक महीने में पोर्टल से सेवाएं प्राफ्त कर सकेंगे। परियतन स्थलों की जानकारी के संबंद में जागरुकता लाने के लिए अगामें 31 जुलाई को कुष्प्रतियोगिता आयोज़त की जाएगी। मध्यप्रदेश परियटन बोर्ट द्वारा आयोजित अस प्रतियोगिता में नीजी और शास्किय वध्यालियों के एक अक्षा नवी से बारवी में अध्यानवरत वध्यार्थी शामिल हो सकेंगे। प्रतियोगिता दो चरणों में आयोजित होगी, पहले चरण में लिखित परीक्षा में वस्तुनिष्ट प्रश्ण पूछे जाएंगे, वहीं दूसरे चरण में मल्टी मीडिया क्वेज प्रतियोगिता होगी। अब बात मौसम की प्रदेश में इस साल मौनसून में एक जून से साथ जुलाई तक आठ जिलों में सामान्य से 20 प्रतिशत अधिक बारिश तरच की गई है। प्रदेश के उजयन, शहडोल, जबलपुर, होशंगाबाद, भोपाल, इंदौर, सागर और रीवा संभागों के जिलों में कहीं-कहीं बारिश तरच की गई। प्रदेश में सबसे अधिक बारिश अठनेर, रतलाम, सिलाना, महितपुर, तराना और जोबट में 3-3 सेंटिमीटर दर्च की गई। मौसम विभाग ने आगामी 24 घंटों के दौरान राजी के इंदौर, जबलपुर, शेहडोल, खुशंगाबाद संभागों में अनेक स्थानों पर और रीवा और जैन, भूपा, सागर, ग्वालियर, चंबल संभागों में कहीं-कहीं बारिश होने की संभावना व्यक्त की ह राजे में आगामी 10 और 11 जुलाई को वर्शा की गतिविद्यों में बढ़हौतरी हो सकती है बुलचन में अपकुछ समाचार संक्षेप में नीमत जिले में कलेक्टर ने सभी स्कूल संचालकों को बच्चों की सुरक्षा के लिए स्कूलों में CCTV कैमरे लगाने के निर्देश दिये है उमरिया जिले में मतदाता सूची के पुनरीक्षन अभियान के दौरान सुधार के बाद आगामी 31 जुलाई को मतदाता सूची का प्रकाशन किया जाएगा 14 जुलाई को आयुजित होने वाली नाशनल लोग अदालत में हुजंगाबाद जिले में संपत्ति करके 50,000 रुपए तक के प्रक्रणों में अधिभार में शत प्रतिशत छूट प्रदान की जाएगी राजकर जिले में दस्तक अभ्यान के तहत 31 जुलाई तक पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का स्वास्त परीक्षन किया जाएगा शिवपुरी जिले में निर्माना थीन शोचालेओं के भुगतान न करने पर सम्मंधित सर्पंच सचेव और रोजगार सहाय के वरुद कारवाई करने के निर्देश दिये गए हैं और खनवा जिले के छे गाओं माखन थाना अंतरगात अंदोर इच्छापुर मार्क पर आज होई सडग दुर खटना में एक सब इंजिनियर की मौत हो गए अंत में बुलिटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर मुख्यमंत्री शिवरा सेह चौहान ने आज देवास में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के हित्गराहियों को मुआवजा राशी के प्रमाण पत्र वित्रत किये आगामी विधानसभा चुनाव के लिए मतदाताओं को EVM और VVPAT के बारे में जानकारी देने के उद्देश से 10 जुलाई से जिलों में पहुंचेगी जागरुकता पैन प्रदेश के नागरिकों को नगर और ग्राम निवेश विभा के विभन सेवाएं देने के लिए पोर्टल शुरू और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई संभागों में बारश होने की संभावना इसके साथी प्रदेशिक समाचारों का ये बुलिटन समाप्थ हुआ नमस्कार